तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपने laptop, computer अथवा pc में my computer और this pc को homescreen पर ला सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जब कभी भी आप अपना नया laptop लेते हो तो आपके नए laptop के homescreen पे this pc या my computer का आइकन नहीं होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने laptop या computer में this pc या my computer को homescreen पर कैसे ला सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए अब आपको सबसे पहले अपने माउस पे राइट प्रेस करना है। राइट प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत से ऑप्शंस मिल रहे होते हैं। वहीं आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा होता है पर्सनलाइज का। तो अब आपको इस पर्सनलाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही आप पर्सनलाइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने एक नया विंडोज़ ओपन होता है। इधर राइट साइड आपको बहुत से ऑप्शंस मिल रहे होते हैं। वहीं यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल रहा होता है थीम का। तो दोस्तों अब आपको इस थीम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। थीम पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने एक नया विंडोज़ ओपन होता है। तो अब आपको थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको ऑप्शन मिल रहा होता है desktop आइकन सेटिंग का। तो अब आपको desktop आइकन सेटिंग वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और इधर लेफ्ट साइड में आपको बहुत से ऑप्शंस मिल रहे होते हैं। तो दोस्तों अगर आपका यहाँ से computer टिक नहीं है तो सिंपली अब आपको यहाँ पे computer वाले ऑप्शन पे टिक करना है। Then आपको अप्लाई पे टिक करना है, then okay पे टिक करना है। और जैसे ही आप ओके पे टिक करते हो आपका this pc या my computer आपके homescreen पर आ जाता है। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे laptop या computer में this pc का आइकन आया है या नहीं। तो दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे laptop के homescreen पे this pc का आइकन सक्सेसफुली आ चुका है।